Friends, कई बार हमें अपने लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस बोलना होता है जहां हम कहते हैं यह मेरी मजबूरी है। जैसे English सीखना मेरी मजबूरी है, उसे पैसा देना मेरी मजबूरी है, आपके साथ रहना मेरी मजबूरी है, यह काम करना मेरी मजबूरी है। तो आइए फ्रेंड देखें कि इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे बोलना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस तरह के सेंटेंसेस जहां आप कहते हैं कि यह मेरी मजबूरी है को बोलने के लिए it is my compulsion to का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। यहाँ मैं एक बात बता दूं कि टू के बाद आने वाला वर्ब फर्स्ट फॉर्म में होगा। जैसे English सीखना मेरी मजबूरी है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it is my compulsion to learn English. उसे पैसा देना मेरी मजबूरी है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it is my compulsion to give him money. यह काम करना मेरी मजबूरी है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it is my compulsion to do this work. वहां जाना मेरी मजबूरी है, it is my compulsion to go there. By the friends, अगर आप अपने सब्जेक्ट को चेंज कर लेते हैं, जैसे एग्जाम देना उसकी मजबूरी है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे it is his compulsion to appear at the examination. यहाँ आना उसकी मजबूरी है, it is his compulsion to come here. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि जब कभी भी आपको कहना हो कि यह मेरी मजबूरी है या यह उसकी मजबूरी है, आपकी मजबूरी है, इस तरह के सेंटेंसेस को बोलने के लिए आप it is my compulsion या it is your compulsion, it is his compulsion, it is her compulsion जैसे वर्ड्स का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे। फ्रेंड्स, अगर वाकई आपको यह कंसेप्ट समझ में आया तो क्या इस टॉपिक पर दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखेंगे? सिर्फ दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखे और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।